हेलो स्टूडेंट, मैं डॉक्टर भरत कुमार और आप लोग पढ़ रहे हैं भारत का भूगोल। भारत के भूगोल में हमारा जो टॉपिक चल रहा है जैविक और अजैविक संसाधन, उस टॉपिक के अंतर्गत आज हम लोग पढ़ने वाले हैं फॉरेस्ट रिसोर्स या वन संसाधनों के बारे में। वन संसाधन मानव के लिए उपयोगी संसाधन माने गए हैं। मानव प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से वनों से संसाधन के रूप में कई प्रकार के लाभ प्राप्त करता है। प्राचीन समय से लेकर के वर्तमान समय तक अगर हम लोग देखें तो वनों का मानव के रूप में जुड़ा हुआ भाग रहा है। बढ़ती वर्तमान की जनसंख्या और घटते संसाधनों के कारण अगर देखा जाए तो वर्तमान समय में नई जो वन नीति बनाई गई है उसके अनुसार भारत में या पूरे विश्व में 33 प्रतिशत वनों का होना आवश्यक है। भारत में जो वन नीति उन्नीस सौ बावन में बनाई गई थी उसमें भी कहा गया है कि 33 प्रतिशत वनों का होना आवश्यक है। वहीं W E O world environmental organisation के अनुसार भी पृथ्वी को संतुलित रखने के लिए 33 परसेंट वनों का होना आवश्यक है। भारत में अगर हम लोग बात करेंगे आंकड़ों के बारे में तो भारत में सन 2001 में 19.4 प्रतिशत वन पाए जाते थे। 2015 में यह रेशियो देखेंगे तो थोड़ा सा बढ़ा और ये बढ़कर के हो गया 21.34 और 2019 में जो नई पॉलिसी आई है उसमें भारत में वनों का जो प्रतिशत है वो बढ़कर के इक्कीस पॉइंट सड़सठ हो गया है। यानी अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि वर्तमान समय में भारत में कितने प्रतिशत वन पाए जाते हैं तो आपका आंसर होगा इक्कीस पॉइंट सड़सठ। लेकिन आपकी किताब में 2015 के आंकड़े दिए गए हैं, उसके अनुसार इक्कीस पॉइंट चौंतीस प्रतिशत भारत में वन पाए जाते हैं। अगर हम लोग देखेंगे कि भारत में जो वन पाए जाते हैं, हालांकि वनों का प्रतिशत बढ़ रहा है, लेकिन जो 33 परसेंट वन होने चाहिए उस तक हम लोग नहीं पहुंच पा रहे हैं। 33 प्रतिशत भारत में वन क्यों नहीं हो पा रहे हैं, इसके कौन-कौन से कारण हैं? तो मुख्य रूप से इसके छह कारण पाए जाते हैं जिसकी वजह से भारत में वनों का प्रतिशत ज़्यादा नहीं बढ़ पा रहा है। जैसे पहला है कृषि हेतु भूमि की मांग में वृद्धि।
कहने का मतलब है कि भारत में जनसंख्या बढ़ रही है। वर्तमान समय की बात करेंगे तो 2011 के आंकड़ों के अनुसार 121.1 करोड़ लोग भारत में रहते हैं और 2021 में जो जनगणना आने वाली है उसके अनुसार 140 करोड़ या इससे अधिक जनसंख्या भारत में हो जाएगी। तो भारत में जनसंख्या बढ़ रही है। जब जनसंख्या बढ़ती है तो भोजन की मांग बढ़ती है। भोजन की मांग बढ़ती है तो उसकी पूर्ति के लिए हमें खेती की आवश्यकता होती है, कृषि की आवश्यकता होती है और कृषि की आवश्यकता की पूर्ति करने के लिए वनों को काटा जाता है, जिससे कि वनों का प्रतिशत कम होता चला जाता है। तो पहला कारण तो है कि कृषि हेतु भूमि की मांग में वृद्धि हो रही है, जिसकी वजह से वनों का प्रतिशत घटा है। दूसरा है तीव्र औद्योगिकरण व शहरीकरण। औद्योगिकरण का मतलब होता है कि अधिकांश जब जनसंख्या बढ़ जाती है तो जनसंख्या के बढ़ जाने से उद्योग धंधों का भी विकास होता है और उद्योग धंधों का जब विकास होता है तो उद्योग धंधे चलाने के लिए जगह की आवश्यकता होती है, तो उसके लिए भी क्या है, वनों को काटा जाता है। तो औद्योगिकरण भी, तीव्र औद्योगिकरण के कारण भी वनों का प्रतिशत घटा है। शहरीकरण, शहरीकरण की बात करेंगे तो जिन क्षेत्रों में जनसंख्या बढ़ रही है वहाँ नगर क्षेत्र अधिकांशतः होते हैं। नगर अपना आकार बढ़ाते जाते हैं और नगरों के किनारे आने वाले वनीय क्षेत्र, उनकी कटाई हो जाती है या उनको काट दिया जाता है, क्योंकि नगर को एक बड़े बृहत पैमाने पर फैलता हुआ जाता है। तो नगरों के आकार में जब वृद्धि होती है तो वनों का प्रतिशत स्वयं स्वयं ही कम होने लगता है। तो एक ये भी कारण है कि शहरीकरण का होना। तीसरा है घरेलू आवश्यकताओं के लिए वनों की कटाई। घरेलू आवश्यकताओं की मतलब होता है कि लकड़ी के रूप में वनों को काटना, कागज़ के लिए वनों को काटना, औषधियों के लिए वनों को काटना, तो कई सारे कारण हो सकते हैं जिसकी वजह, जिसके लिए वनों की कटाई होती है। इसी में अगला है अनियंत्रित चराई। पशु चारण का काम भी होता है। प्राय देखा जाता है कि जो पशु पाए जाते हैं, जो स्थानांतरण पशु चारण इसको कहते हैं, जो एक के स्थान दूसरे स्थान जो पशु जाते हैं, वे क्या करते हैं, वे वनस्पति को समाप्त करते हैं या छोटे-छोटे जो पौधे होते हैं उन्हें जड़ से उखाड़ देते हैं। तो उसके लिए भी क्या है कि वनों का जो प्रतिशत है वो कम होता जाता है। इसी में अगला अगर देखेंगे स्थानांतरित कृषि प्रणाली। स्थानांतरित कृषि प्रणाली की बात करेंगे तो झूमिंग कृषि मुख्य रूप से इसके अंतर्गत आती है। झूमिंग कृषि के लिए भी क्या है कि वनों को काट दिया जाता है और वनों को काट दिया जाता है, इसलिए क्या है कि कृषि क्षेत्र में बढ़, वृद्धि होती है और वन, वनों के जो क्षेत्र होते हैं उसमें कमी आती है। इसके अलावा अन्य भी कारण हो सकते हैं। अन्य कारण की अगर हम लोग बात करेंगे तो मुख्य रूप से इसमें कई सारे वनों में आग लग जाती है या वनों को जीव जंतु द्वारा नष्ट कर दिया जाता है। अन्य कई कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से वनों का प्रतिशत क्या है वो कम हो रहा है। इसी में अगर हम लोग देख रहे हैं अब आगे वनों के प्रकार, वनों के प्रकार को देखेंगे तो भारत में जो वन पाए जाते हैं उन वनों को मुख्य रूप से छह भागों में बांट दिया गया है। इसमें पहला है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, एवरग्रीन फॉरेस्ट, यानी कि वे वन जो पूरे साल भर हरे भरे रहते हैं, इनकी पत्तियाँ नहीं गिरती हैं और जहाँ वर्षा 200 सेंटीमीटर या इससे ज़्यादा होती है वहाँ पर सदाबहार वन पाए जाते हैं। अगर हम लोग भारत की बात करेंगे तो भारत में मुख्य रूप से तीन ऐसे स्थान हैं जहाँ पर ये सदाबहार वन पाए जाते हैं। इनमें पहला है पश्चिमी घाट, दूसरा है पूर्वी हिमालय और तीसरा है अंडमान निकोबार। इन तीनों स्थानों पर सदाबहार वन पाए जाते हैं और जो सदाबहार वन जहाँ मिलते हैं उसकी जो लकड़ी होती है वो कठोर होती है और यहाँ औसत वर्षा 200 सेंटीमीटर या इससे अधिक और तापमान 28 डिग्री सेल्सियस रहता है। यहाँ पर अगर हम लोग पौधों की बात करेंगे तो इसमें आयरन वुड मुख्य रूप से, महागनी, नारियल, ताड़, रबड़ इत्यादि के पौधे पाए जाते हैं और ये जिन क्षेत्रों पर मिलते हैं वहाँ वर्षा की मात्रा अधिक होती है। दूसरा है मानसूनी या पतझड़ वन। ये वन उन स्थानों पर मिलते हैं जहाँ वर्षा की मात्रा 100 से 200 सेंटीमीटर के मध्य होती है और भारत में इसका अधिकांशतः क्षेत्र आता है। और ये वे वन होते हैं जहाँ पर ऋतु आगमन के समय पत्तियाँ वृक्षों से गिर जाती हैं और यहाँ पर 100 से 200 सेंटीमीटर के मध्य वर्षा होती है। यहाँ अगर देखेंगे तो जो वन पाए जाते हैं उनकी जो ऊंचाई है वो 20 से 45 मीटर के मध्य पाई जाती है और यहाँ पर मिलने वाले वनों को कई भागों में बांटा गया है, जैसे हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, उत्तर प्रदेश है, पूर्वी घाट है, आंध्र प्रदेश का क्षेत्र है। तो इन क्षेत्रों में मुख्य रूप से ये वन पाए जाते हैं। यहाँ मिलने वाले वनों में साल, शीशम, चंदन, रोजवुड, कुसुम इत्यादि के पेड़ मिलते हैं। तीसरा इसी में दे रखा है उष्णकटिबंधीय वन।
उष्णकटिबंधीय यानी वे वन जहाँ वर्षा 50 से 100 सेंटीमीटर के मध्य होती है और यहाँ पर मुख्य रूप से 20 से 30 सेंटीमीटर, सॉरी 20 से 30 डिग्री सेल्सियस औसत तापमान पाया जाता है। यहाँ पर मुख्य रूप से 6 से 9 मीटर ऊंचे वृक्ष मिलते हैं और यहाँ बबूल, खेजड़ा, आम, नीम इत्यादि के वन मिलते हैं। इसी में चौथा दिया गया है मरुस्थलीय वन। मरुस्थलीय वन वे वन होते हैं, यहाँ अधिकांशतः झाड़ियाँ, कटीली झाड़ियाँ देखने को मिलती हैं। यहाँ 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है और ये मुख्य रूप से उत्तर पश्चिमी भारत में देखने को मिलते हैं। राजस्थान, गुजरात में ये सर्वाधिक पाए जाते हैं। इनमें अगर हम लोग बात करेंगे मुख्य रूप से मरुस्थलीय वनों में, तो इसमें खजूर, केकड़ी, खेजड़ा इत्यादि के वन देखने को मिलते हैं। इसी में अगला है पर्वतीय वन या शीतोष्ण सदाबहार वन। वे वन जो पर्वतीय भागों पर पाए जाते हैं और जो 15 से 18 मीटर ऊंचे होते हैं। इनमें देवदार, फर, स्प्रूस, पर्च इत्यादि के पेड़ पाए जाते हैं। इसी में छठवें में अगर हम लोग देखेंगे ज्वारीय या दलदली वन। ज्वारी वन वे वन होते हैं जो समुद्रों के किनारे जहाँ ज्वार भाटा आते हैं वहाँ पर विकसित हो जाते हैं और मुख्य रूप से ये मैनग्रोव या डेल्टाई क्षेत्र के वन होते हैं और जिन जिनकी जड़ें मुख्य रूप से पानी में दबी हुई होती हैं। तो ये हो गए छह प्रकार के वन जो कि भारत में मुख्य रूप से पाए जाते हैं। इसी में वन संसाधन का महत्व, जैसे कि हम लोग जानते हैं वनों का महत्व प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दो रूप से हमें देखने को मिलता है। और जिस प्रकार से वन हमें, अगर हम लोग बात करेंगे प्रत्यक्ष रूप से तो लकड़ी, फल, औषधि इत्यादि हमें इनसे प्राप्त होती है। तो वहीं अप्रत्यक्ष रूप से बात करेंगे तो ऑक्सीजन की मात्रा, वर्षा कराने में सहायक, मरुस्थल के प्रसार को रोकना इत्यादि इनसे लाभ प्राप्त होते हैं। वनों के संरक्षण की बात करेंगे तो वनों को हमें कई प्रकार से संरक्षण करना चाहिए, जिससे कि हम लोग लंबे समय तक वनों को संरक्षण को बढ़ावा दे सकें। Thank you.